किसी गांव में श्याम नाम का एक बहुत गरीब, ईमानदार और परिश्रमी आदमी रहता था। वह जंगल में जाकर दिन भर लकड़ियां काटता और फिर उन्हें बेचकर जो पैसे मिलते थे वह उससे अपने परिवार का पेट भरता था। उसकी पत्नी का नाम लक्ष्मी था। श्याम सुबह होते ही जंगल में लकड़ियां काटने के लिए निकल जाता, फिर दिन भर लकड़ियां काटता और शाम होने पर ही घर वापस आता। वह बहुत ही दुबला पतला और कमजोर हो गया था। एक दिन श्याम लकड़ियां काटने जंगल जाता है। लकड़ी काटते काटते वह बहुत थक जाता है और उसे बहुत जोर से भूख लगने लगती है। फिर वह खाने के लिए इधर-उधर नजर दौड़ाने लगता है। तभी उसको एक अंगूर का पेड़ दिखता है।
चलकर थोड़े अंगूर ही तोड़कर खा लेता हूँ, थोड़ी भूख तो मिटेगी।
वह अंगूर के पेड़ के पास जाता है। एक अंगूर तोड़कर अपने मुंह में डाल लेता है। अंगूर खाते ही श्याम की सारी थकावट गायब हो जाती है और उसके अंदर बहुत सारी ऊर्जा और ताकत आ जाती है, जिससे वह एक हष्ट-पुष्ट और जवान मनुष्य की तरह दिखने लगता है।
अरे, ये तो चमत्कार हो गया। मेरी तो सारी थकावट और कमजोरी अंगूर खाते ही गायब हो गई। अब तो मैं एक हृष्ट पुष्ट मनुष्य की तरह हो गया हूँ। अब मैं एक दिन में बहुत सारी लकड़ियां काट कर बेचूंगा, जिससे मेरी गरीबी दूर हो जाएगी।
वह चमत्कारी जादुई अंगूर को पाकर श्याम बहुत खुश होता है। फिर अगले दिन वह अपनी पत्नी को उस जादुई अंगूर के पास ले जाता है। उसकी पत्नी भी जादुई अंगूर के बारे में जानकर बहुत खुश होती है। यह जादुई अंगूर तो बहुत कमाल की चीज है। आपको इसके बारे में राजा को अवश्य बताना चाहिए। वह इस अंगूर की मदद से हम जैसे गरीबों की मदद कर पाएंगे, जिससे इस राज्य में किसी को भी भूखे पेट नहीं सोना पड़ेगा और राज्य से गरीबी दूर हो जाएगी। फिर श्याम अंगूर के पेड़ से थोड़े अंगूर तोड़कर राजा के पास ले जाता है।
महाराज, यह एक जादुई अंगूर है। अगर इसको आप खाएंगे तो आपके अंदर बहुत सारी ऊर्जा और ताकत आ जाएगी और आप हृष्ट पुष्ट और जवान दिखने लगेंगे।
पहले तो राजा श्याम की बातें मानने को तैयार नहीं होता, मगर श्याम के बहुत कहने पर वह उसकी बात मानने को राजी हो जाता है।
ठीक है, अगर तुम इतना कह रहे हो तो मैं मान लेता हूँ, मगर मैं इस अंगूर को खाने से पहले इसका परीक्षण करूंगा। कहीं यह तुम्हारी कोई चाल तो नहीं।
राजा उस अंगूर को अपने एक सिपाही को खिलाता है। अंगूर खाते ही सिपाही दुबला पतला, कमजोर और बुढ़े की तरह दिखने लगता है। यह देखकर राजा क्रोधित हो जाता है।
श्याम, तुमने मुझसे झूठ कहा।
अब तुम्हें इसकी सजा अवश्य मिलेगी। सिपाहियों, बंदी बना लो इसे। यह झूठ बोलकर इस अंगूर को मुझे खिलाना चाहता था।
राजा के सिपाही श्याम को पकड़कर कारागार में डाल देते हैं। यह बात जब लक्ष्मी को पता चलती है कि उसका पति श्याम बंदी बना लिया गया है तो वह बहुत दुखी होती है और फिर वह उस जादुई अंगूर के पेड़ के पास जाती है। मेरे पति एक सच्चे इंसान है, वे मुझसे कभी झूठ नहीं बोलेंगे। हो ना हो राजा को जरूर कुछ गलतफहमी हुई होगी। फिर लक्ष्मी उस पेड़ से एक अंगूर तोड़कर खा लेती है। अंगूर खाते ही लक्ष्मी के अंदर बहुत सारी ऊर्जा और ताकत आ जाती है, जिससे वह जवान और सुंदर दिखने लगती है। यह अंगूर तो सचमुच जादुई है। मेरे पति मुझसे इसके बारे में जो भी बताए वह सब सच था। अब मैं अपने पति को उस कारागार से कैसे निकालूं? राजा तो मेरी बातों पर विश्वास भी नहीं करेंगे। इतना कहकर लक्ष्मी रोने लगती है। तभी जादुई अंगूर के पेड़ से एक आवाज आती है।
चुप हो जाओ लक्ष्मी।
आवाज सुनकर लक्ष्मी इधर-उधर देखने लगती है।
मैं एक जादुई अंगूर हूँ। मेरे अंदर कुछ ऐसी जादुई शक्तियाँ हैं जो कि अगर मुझे कोई सच्चे दिल वाला इंसान खाएगा तो वह जवान और ताकतवर हो जाएगा, और यदि कोई झूठा और पापी इंसान खाएगा तो वह दुबला पतला, कमजोर और बुढ़ा दिखने लगेगा। तुम्हारे पति को मेरे इस जादुई शक्ति के बारे में सही से मालूम न होने के कारण वे संकट में पड़ गए। उन्हें अब इस संकट से मैं ही निकालूंगा। एक दिन तुम्हारे पति की बातों पर उस राजा को अवश्य विश्वास होगा।
जादुई अंगूर की बातें सुनकर लक्ष्मी को थोड़ा धीरज मिलता है और फिर वह वापस अपने घर चली जाती है। कुछ दिन बीतता है। एक दिन वह राजा किसी युद्ध में पराजित होकर घोड़े पर बैठकर भागता हुआ अपने राज्य की तरफ जा रहा था। उसके रास्ते में वही जंगल पड़ता है जिसमें उस जादुई अंगूर का पेड़ लगा था। जैसे ही राजा उस जादुई अंगूर के पेड़ के पास से होकर गुजरता है, तभी उस जादुई अंगूर की लताएं राजा के पूरे शरीर को लपेट लेती है, जिससे राजा घोड़े से नीचे गिर जाता है और उसका घोड़ा राजा को छोड़कर उसी रफ्तार से आगे निकल जाता है। जब राजा घोड़े से गिरता है तो देखता है कि उसका घोड़ा बहुत आगे निकल गया है। फिर राजा अपने शरीर से उस अंगूर की लताओं को हटाता है। युद्ध में घायल होने के कारण राजा के शरीर से बहुत खून निकल रहा होता है।
अरे, मेरा घोड़ा तो मुझे इस जंगल में छोड़कर पता नहीं कहाँ चला गया। अब मैं अपने महल कैसे पहुंचूंगा और मेरे इस घाव से खून रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है।
अब मैं क्या करूँ?
कुछ देर के बाद राजा को बहुत भूख लगने लगती है। तभी राजा की नजर उन लताओं पर लगी अंगूर पर पड़ती है। वह तुरंत जाकर अंगूर तोड़कर खाने लगता है। जैसे ही वह अंगूर को खाता है, उसके शरीर के सारे घाव ठीक हो जाते हैं और राजा के अंदर बहुत सारी ऊर्जा और ताकत आती है, जिससे वह हष्ट-पुष्ट और जवान दिखने लगता है।
अरे, ये तो चमत्कार हो गया। इस अंगूर को खाने से मेरे सारे घाव सही हो गए और मुझमें बहुत सारी ताकत भी आ गई। अब इस अंगूर को खाने के बाद मुझे युद्ध में कोई भी पराजित नहीं कर पाएगा।
राजा बहुत खुश होता है। इधर लक्ष्मी भी लकड़ियां काटने के लिए उसी जंगल में जाती है। तभी वह राजा को उस जादुई पेड़ के पास देखती है। फिर वह दौड़कर राजा के पास जाती है और उसके पैरों में गिरकर रोने लगती है। महाराज, मेरे पति को कारागार से निकाल दीजिए। मेरे पति ने उस दिन आपसे इस अंगूर के बारे में जो भी बताया था सब सही था, मगर उनको यह नहीं पता था कि अगर कोई झूठा या पापी इंसान इस अंगूर को खा लेता है तो उसका उल्टा असर होता है। महाराज, मेरे पति को छोड़ दीजिए, वह बहुत ही सच्चे इंसान है। फिर राजा को लक्ष्मी की बातों पर यकीन हो जाता है और वह अपने महल पहुंचकर श्याम को कारागार से निकाल देता है।
श्याम, हमें माफ कर दो, हमने तुम्हें गलत समझा। तुम्हारी वजह से आज हम इस जादुई अंगूर तक पहुंच पाए। वाकई में जादुई अंगूर बहुत ही कमाल की चीज है।
फिर राजा खुशी होकर श्याम को बहुत सारे सोना चांदी हीरे जवाहरात भेंट करता है। फिर श्याम राजा के द्वारा दिए गए हीरे जवाहरात पाकर खुशी-खुशी अपने घर वापस चला जाता है। कुछ दिन बीतते हैं। एक दिन राजा के दरबार में दो औरतें आती हैं, जिसमें से एक औरत दूसरी औरत के ऊपर गहना चुराने का आरोप लगा रही होती है। महाराज, इस औरत ने मेरे सारे गहने चुरा लिए, कृपया आप मेरे गहने इस औरत से वापस दिलवा दीजिए।
नहीं महाराज, यह झूठ बोल रही है, मैंने इसके गहने नहीं चुराए हैं।
दोनों औरतें एक दूसरे से झगड़ने लगती हैं। राजा उनकी बातें सुनकर हैरान हो जाता है और समझ नहीं पाता कि उन दोनों औरतों में से कौन सी औरत सही बोल रही है। तभी राजा के दिमाग में एक विचार आता है। वह उस जादुई अंगूर को अपने पास मंगवाता है और फिर उन दोनों औरतों को वह जादुई अंगूर खाने के लिए देता है। जादुई अंगूर खाते ही दोनों औरतों पर अलग-अलग असर दिखता है। पहली औरत जो धन चुराने का आरोप लगा रही होती है, वह अंगूर खाते ही बहुत ही दुबली पतली, कमजोर और बुढ़ी दिखने लगती है और दूसरी औरत अंगूर खाते ही हष्ट पुष्ट, ताकतवर और सुंदर दिखने लगती है।
महाराज, यह मुझे क्या हो गया? मुझे माफ कर दीजिए।
तुमने मुझसे झूठ बोला कि तुम्हारे गहने चोरी हो गए हैं। तुम्हारी अब यही सजा है।
राजा को इस प्रकार निर्णय लेते हुए देखकर राज्य के सभी लोग बहुत खुश होते हैं और उस दिन के बाद से राजा राज्य के सारे सही और गलत का निर्णय उस जादुई अंगूर की मदद से लेने लगता है। मुन्ना अपनी मस्तानी चाल से सड़क पर चल रहा था और उसने सामने देखा किसी ने केले का छिलका फेंका हुआ है। वह आगे बढ़ा और उसने छिलके को उठाया और पास की ही एक कचरा पेटी में डाल दिया। वह कुछ और आगे बढ़ा तो फिर से केले का छिलका मिला और उसे भी उसने कचरा पेटी के हवाले कर दिया और सोचने लगा।
ना जाने कौन था जिसने मज़े से केले खाए और बेपरवाह होकर केले का छिलका सड़क पर ही फेंक दिया। यदि किसी का पैर छिलके पर पड़ता तो वो गिर जाता और उसे चोट भी लगती।
इतने में मुन्ना को मंगरू चाचा दिखाई पड़े। वे ठीक से चल नहीं पा रहे थे।
क्या हुआ चाचा, आपके पैर में कोई चोट लग गई है क्या? क्या बताऊँ बेटा, किसी शरारती बच्चे ने मेरी लाठी गायब कर दी है। बुढ़ापे में ठीक से चला नहीं जाता, नजर भी कमजोर हो गई है। बिना सहारे के मैं ठोकर खाकर गिर पड़ा। बुढ़ापा दुखदाई तो होती ही है। आइए मेरे कंधे का सहारा लेकर चलिए, मैं आपको घर तक पहुंचा दूंगा। आप चिंता ना करें, मैं आपके लिए एक मजबूत लाठी भी ला कर दूंगा।
मुन्ना मंगरू चाचा को अपने कंधे का सहारा देकर उन्हें चलाने लगा।
बेटा जीते रहो, तुम्हारे किसी काम का हर्जा तो नहीं हो रहा है। नहीं चाचा, अपने चाचा को घर पहुंचा रहा हूँ, इससे बढ़कर कौन सा काम हो सकता है मेरे लिए।
मंगरू चाचा का घर आ गया और मुन्ना ने उन्हें खाट पर बिठा दिया। वह दौड़कर अपने घर गया और एक अच्छी सी लाठी लेकर चाचा जी को दे दिया।
चाचा, ये सही लाठी है, रख लीजिए अपने पास, अब मत होइए उदास।
मंगरू चाचा के होठों पर मुस्कान खेलने लगी और उनके हाथ मुन्ना को आशीर्वाद देने के लिए उठ गए। मुन्ना कुछ और आगे बढ़ा तो उसे नदी दिखाई पड़ी। उसकी प्यास बढ़ गई। वह नदी किनारे पहुंच गया और पानी पीने लगा। पानी पीने के बाद जब वह बैठकर नदी के विशाल जल को देख रहा था, तभी उसकी नजर हरे रंग की वस्तु पर गई। वह वस्तु बहते बहते उसी की तरफ आ रही थी। कुछ नजदीक आने पर स्पष्ट हो गया कि वह केले का छोटा सा पेड़ था, जिसे किसी ने उखाड़कर नदी में फेंक दिया था। मुन्ना ने आगे बढ़कर उस छोटे पेड़ को उठा लिया और उसे लेकर अपने घर की तरफ चल दिया। मुन्ना अपने घर के पास जब उस केले के पेड़ को जमीन में लगाने जा रहा था, तभी उसके पड़ोसी बल्लू ने आवाज दी।
मुन्ना, इस केले के पेड़ को यहाँ मत लगाओ, ये जगह मेरी है।
भैया, ये केले का पेड़ है, इसमें जब फल आएंगे तो हम सब मिलकर खाएंगे।
मुझे फल नहीं चाहिए, मैंने एक बार कह दिया कि ये जगह मेरी है तो यहाँ मैं तुम्हें केले का पेड़ नहीं लगाने दूंगा।
ठीक है भैया, मैं इसे अपने कुएं के पास लगा देता हूँ, इसमें आपको भी कोई परेशानी नहीं होगी।
हम्म।
बल्लू गुस्से से अपना मुंह बनाकर वहां से चला गया। मुन्ना ने अपने कुएं के पास बाकायदे जगह बनाकर केले के पेड़ को लगा दिया। कुएं से पेड़ तक एक छोटी सी नाली भी बना दी ताकि कुएं के पास गिरने वाला पानी भी केले के पेड़ तक पहुंचता रहे। उसने बाल्टी से पानी उड़ेलकर केले के पेड़ को सींच दिया। दूसरे दिन केले के पेड़ का आकार बहुत बड़ा हो चुका था, जिसे देखकर मुन्ना झूमने लगा।
माँ, जल्दी से यहाँ आओ, ये देखो मेरे केले का पेड़ कितना बड़ा हो गया है। अरे, इसमें तो फूल भी आ रहे हैं।
अरे हाँ बेटा, यह तो सचमुच बड़ा हो गया है। देखो, छोटे छोटे केले भी आ रहे हैं। यह कोई साधारण केले का पेड़ नहीं है, यह चमत्कारी है। हमें इसका विशेष ध्यान रखना होगा।
दूसरे दिन मुन्ना की माँ जब केले के पेड़ को देखने आई तो आश्चर्य से मूर्ति बनकर खड़ी रह गई। केले का पूरा पेड़ बहुत सारे बड़े-बड़े केले के फलों से लदा हुआ था।
मुन्ना बेटा, यह देखो, बहुत बड़ा चमत्कार, केले के फलों का भंडार। इतने बड़े बड़े सुंदर केले मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखे।
हाँ माँ, ये केले तो बहुत अच्छे लग रहे हैं, लेकिन माँ, इतने सारे केलों का हम क्या करेंगे?
केले के पेड़ से आवाज आई,
मुन्ना, तुम्हारी ईमानदारी, सच्चाई और परोपकार का भगवान ने तुम्हें इनाम दिया है। मेरे सारे फल तुम्हारे ही तो हैं। इन्हें खाओ, बेचो, पैसे कमाओ, खुद का और लोगों का भला करो।
हाँ बेटा, इसके फलों को हम तोड़कर बाजार में बेचेंगे। इसके द्वारा धन अर्जित करके हम जन सेवा भी करेंगे।
मुन्ना और उसकी माँ ने बहुत सारे केले तोड़े और उन्हें गाड़ी में भरकर मार्केट में बेचा और बहुत सारे रुपए कमाए। मुन्ना ने गरीबों के लिए कुछ कपड़े और धन का दान दिया। उनकी भी गरीबी दूर हो गई, अच्छा घर बन गया, अच्छे वस्त्र और घर के बहुत सारे सामान आ गए।
मुन्ना की खुशहाली को देखकर उसका पड़ोसी बल्लू बहुत चकित हो गया। उसने देख लिया कि वह सारा चमत्कार उस जादुई केले के पेड़ का है। वह एक रात एक बड़ा चाकू लेकर केले तोड़ने के लिए केले के पेड़ के पास पहुंचा।
रुक जाओ, सावधान, एक भी केले को तोड़ना नहीं। मेरे केले पर सिर्फ मुन्ना और उसके घर वालों का अधिकार है।
ओ, ऐसी बात है तो मैं तुम्हें ही अभी जड़ से काट डालूंगा। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी।
बल्लू चाकू लेकर जैसे ही केले के पेड़ की तरफ बढ़ा, उसी क्षण उसके हाथ का चाकू सांप के रूप में बदल गया। बल्लू ने उसे तुरंत अपने हाथ से दूर फेंक दिया और डरकर घर की तरफ भागने लगा। रास्ते में उसे मुन्ना मिला।
क्या हुआ बल्लू, तुम तो ऐसे भाग रहे हो जैसे तुम्हारे पीछे कोई भूत पड़ गया हो।
वो देखो, सांप, सांप है।
अरे बल्लू भाई, वो सांप नहीं, तुम्हारा चाकू है। रात में छुपकर केले चुराने आए थे ना। चलो मैं तुम्हें केले देता हूँ।
नहीं नहीं, मुझे चाकू केला कुछ नहीं चाहिए। नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं तो चला।
मुन्ना मुस्कुराने लगा। केले का पेड़ झूमने लगा। बहुत साल पहले की बात है। सुमनपुर नाम के गांव में श्रीनाथ नाम के एक किसान अपनी धर्मपत्नी राधा और दीपा नाम की बेटी के साथ रहते थे। जब दीपा का जन्म हुआ था, उसी समय श्रीनाथ ने अपने घर से दो किलोमीटर दूर दस सागौन के पौधे अपने बाग में लगाए थे। उन सभी पेड़ों के बीच में एक कटहल का भी पेड़ उग गया था। एक दिन दीप नारायण नाम का एक गरीब किसान श्रीनाथ के घर आया।
श्रीनाथ भैया, चार दिन बाद मेरी बेटी की शादी है। आपको निमंत्रण तो दिया है, लेकिन आपके पास एक बड़ी आशा भी लेकर आया हूँ। मुझे दो हजार की सख्त जरूरत है। बिटिया की शादी में कम पड़ रहे हैं। आपसे मिल जाएंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी।
श्रीनाथ ने दो हजार रुपए लाकर दीप नारायण को दे दिए। दीप नारायण खुशी खुशी अपने घर चला गया। कुछ दिनों के बाद उनके ही गांव के शिव पूजन की बिटिया के विवाह का दिन भी आ गया।
राधा, कल शिव पूजन की बेटी की शादी है। एक साड़ी, घड़ी, कान की बाली और 501 उनकी बिटिया के विदाई के समय दे देना।
आपने गांव के बहुत से लोगों की बेटियों की शादी में कपड़े, गहने और रुपए दिए हैं। अब देखना अपनी दीपा की शादी में कौन-कौन क्या-क्या देता है।
देखो राधा, किसी की कन्या की शादी में दिया हुआ धन पुण्य के हिस्से में जाते हैं। मैं यह नहीं सोचता कि उस लड़की का पिता मुझे भी उतना ही धन मेरी बेटी की शादी में देगा जितना मैंने दिया है। गरीब की बेटी की शादी में तो सबसे पहले मदद करनी चाहिए।
आपका हृदय पवित्र और विशाल है। ईश्वर आपकी हर मनोकामना पूरी करे। मुझे विश्वास है कि अपनी बिटिया की शादी भी बड़े धूमधाम से अच्छे घर में होगी।
हाँ, मैं भी ईश्वर से यही प्रार्थना करना चाहता हूँ।
आपने सागौन के पेड़ लगाने का बहुत सुंदर निर्णय लिया था। सभी लोग आपकी सराहना करते हैं। कुछ लोग जलते भी हैं। हर इंसान की अपनी अपनी फितरत होती है।
समय बीतता चला गया। श्रीनाथ की बिटिया दीपा अब जवान हो चुकी थी। वह उसके लिए योग्य वर की तलाश कर रहे थे। इसी बीच श्रीनाथ जी बीमार पड़ गए। उनका इलाज चलने लगा और मर्ज था, वह बढ़ता ही जा रहा था। उनके इलाज के लिए रुपयों की सख्त जरूरत थी, इसीलिए राधा ने सागौन के कई पेड़ बेच दिए।
राधा, तुमने सगौन के बहुत सारे पेड़ मेरे इलाज के लिए बेच दिए। अब मेरी बिटिया की शादी के लिए रुपए कहाँ से आएँगे?
अब दीपा की शादी की चिंता मत कीजिए। आपका इलाज भी बहुत जरूरी है। शादी के लिए दूसरा रास्ता निकाला जा सकता है।
कौन सा दूसरा रास्ता निकाल सकते हैं?
भगवान है, कोई ना कोई राह जरूर दिखाएंगे।
श्रीनाथ के इलाज के लिए उन्हें शहर के अस्पताल में दाखिल किया गया। वहां भी बहुत रुपए लग गए। अब सागौन के दो पेड़ बच गए थे। राधा ने मजबूर होकर उन्हें भी बेच दिया। अब अकेला कटहल का पेड़ बच गया था। किसी ने कटहल के पेड़ को भी कटवा कर बेचने की राय दी, लेकिन श्रीनाथ ने साफ मना कर दिया।
वो फलदार वृक्ष है, उसे किसी भी कीमत पर नहीं बेचा जाएगा। मेरी तबीयत कुछ ठीक हो रही है, मैं चलने फिरने लगूं तो कोई रास्ता जरूर निकाल लूंगा।
उनके शहरी डॉक्टर ने अच्छा इलाज किया। दवा काम करती गई और कुछ ही दिनों में श्रीनाथ चलने फिरने लग गए। एक दिन वे चलते चलते अपने बाग में पहुंच गए। सागौन के पेड़ के कट जाने की वजह से वह बाग खाली दिखाई दे रहा था। उनकी नजर कटहल के पेड़ पर पड़ी और वो उसके पास पहुंच गए।
यह बहुत अच्छा हुआ कि मैंने उस कटहल के पेड़ को सही साबुत बचा लिया। अरे वाह, अब तो इसमें बहुत सारे कटहल भी आ गए हैं। कुछ कटहल तो बाजार में बेच दूंगा, एक दो घर में खाने के लिए रख लूंगा।
दूसरे दिन श्रीनाथ ने कटहल के पेड़ से कटहल तोड़कर बैलगाड़ी में डलवाने शुरू कर दिए। पूरी बैलगाड़ी भर गई, लेकिन कटहल कम होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। श्रीनाथ को बहुत अचंभा हुआ।
अरे, यह कैसा चमत्कार है! मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा है। राधा, देखो, सौ से ज्यादा कटहल हमने पेड़ से निकाले, फिर भी इतने सारे कटहल अभी भी लटक रहे हैं। यह तो किसी कल्प वृक्ष हो गया है, इसके फल कम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं।
यह तो जादुई कटहल है।
इतने में कटहल के पेड़ में कंपन हुआ और आवाज आई, मैं आपको कटहल के रूप में आपके कर्मों के फल दे रहा हूँ। आपने बहुत से लोगों का भला किया है, बहुत सी कन्याओं के विवाह में अपना योगदान दिया है। आपके पुण्य का तराजू अच्छे कर्मों से भर गया। मेरे कटहल आपके लिए कभी कम नहीं होंगे। मेरे पास एक सुनहरा कटहल है, वह आपके लिए है। अन्य कोई व्यक्ति इसे छू भी नहीं सकता, उसे तोड़ भी नहीं सकता। उसे भी तोड़कर आप ले जाइए और इससे अर्जित धन को बिटिया दीपा की शादी में लगाइए। बिटिया की शादी धूमधाम से होनी चाहिए।
श्रीनाथ ने उसी दिन से बहुत सारे कटहल बाजार में बेचे और उनसे अच्छा खासा धन कमाया। सोने का कटहल अभी भी उसी पेड़ पर सुरक्षित लटक रहा था। एक दिन श्रीनाथ ने कटहल के पेड़ से बहुत सारे कटहल तोड़े और गाड़ी में लाद दिए। उनके गांव का ही एक दुष्ट व्यक्ति बांझी सब देख रहा था। श्रीनाथ के जाने के बाद वह अपनी गाड़ी और औजार लेकर कटहल के पेड़ के पास पहुंच गया। उसने बहुत सारे कटहल तोड़े और गाड़ी पर लाद दिए। वह जैसे ही गाड़ी लेकर चलने लगा, सारे कटहल उड़ उड़कर पेड़ पर जाकर लटक गए। पूरी गाड़ी खाली हो गई।
आ, यह क्या जादू है? मेरी सारी मेहनत पर पानी फिर गया। मैं भी हार मानने वालों में से नहीं हूँ। अगर इस पेड़ ने ज्यादा नाटक किया तो इसे ही काट डालूंगा।
बांझी फिर औजार लेकर कटहल के पेड़ की तरफ बढ़ गया। वह जैसे ही चढ़ने लगा, उसका पैर फिसल गया। अपने गुस्से से कटहल के पेड़ पर वार करना चाहा तो एक चमत्कार हो गया। कटहल के पेड़ ने उसे खींचकर अपने साथ ऐसे चिपका लिया जैसे चुंबक लोहे को खींचकर चिपका लेता है।
बचाओ, बचाओ, मैं चिपक गया हूँ, मुझे बचाओ, मुझे माफ कर दो, मैं यहाँ कभी नहीं आऊंगा। श्रीनाथ भैया कहाँ हो, जल्दी आओ, मुझे इस संकट से बचाओ।
किसी ने जाकर श्रीनाथ को बांझी के चिपके होने की सूचना दी। श्रीनाथ दौड़े दौड़े वहां चले आए।
हे कटहल के पेड़, इन्हें क्षमा कर दो, इन्हें घर जाने दो।
कटहल के पेड़ ने बांझी को छोड़ दिया और वह धड़ाम से नीचे गिर गया। वह ऐसे भागा जैसे उसके पीछे कोई भूत पड़ गया हो। श्रीनाथ की बिटिया दीपा की शादी एक योग्य लड़के से तय हो गई। श्रीनाथ ने जादुई सोने का कटहल भी तोड़ लिया। उस कटहल से बहुत सारा सोना निकला। उन्हें बहुत सारा धन प्राप्त हुआ। दीपा बिटिया की धूमधाम से शादी हो गई और श्रीनाथ सपत्नी सुखपूर्वक रहने लगे। बहुत साल पहले की बात है, एक राज्य था चंदापुर।
वहाँ के राजा वीर प्रताप बहुत ही तेजस्वी राजा थे। वे सदैव अपनी प्रजा को सुखी देखना चाहते थे। वे अपने राज्य में हर प्रकार की सुख सुविधा देना चाहते थे। उनके राज्य में बहुत से लोग बीमार हो गए थे। प्रजा की बीमारी और उनकी कोई संतान न होने के कारण वे बहुत दुखी हो जाते थे। राजा गरीबों और भूखों की हमेशा मदद करते थे। उनके यहाँ से कभी कोई खाली हाथ नहीं जाता था। एक दिन राजा निराश होकर एक नदी के किनारे बैठे थे। तभी एक हिरण के चिल्लाने की आवाज आई, बचाओ, बचाओ, कोई मुझे बचाओ, मुझे इस शेर से बचाओ।
अरे, ये किसकी आवाज़ है? कोई मुसीबत में है लग रहा है।
राजा उस आवाज की तरफ भागते हैं। राजा ने देखा, एक शेर ने हिरण के बच्चे को अपने पंजे में पकड़ रखा है। बचाओ, बचाओ, राजा जी मुझे बचाओ।
चिंता मत करो छोटे हिरण, मेरे रहते हुए ये शेर तुमको कुछ नहीं कर सकता।
राजा अपनी तलवार लेकर उस शेर पर टूट पड़ते हैं।
राजा, तुम मेरे शिकार के बीच में मत आओ, यहाँ से लौट जाओ।
शेर, मैं तुम्हें आखिरी चेतावनी देता हूँ, छोड़ दो इस हिरण को, नहीं तो अंजाम के लिए तैयार हो जाओ।
दोनों के बीच बहुत युद्ध होता है और राजा शेर को मार देते हैं। तभी अचानक शेर का मृत शरीर गायब हो जाता है और हिरण एक साधु का रूप ले लेता है।
अरे, ये क्या चमत्कार है? आप कौन हैं महात्मा?
हे राजन, मैं कड़क ऋषि हूँ और मैं आपकी परीक्षा ले रहा था। आपके अच्छे कामों से मैं बहुत प्रसन्न हूँ। मांगो, क्या मांगते हो राजन?
महात्मा जी, मुझे सर्वप्रथम अपनी प्रजा का सुख चाहिए। मेरे पास सब कुछ है, बस एक पुत्र की कामना है।
यहाँ से 500 कोस दूर सोनपुर में एक घना जंगल है। वहां पर एक जादुई अमृत का पेड़ है। अगर उसका एक फल आप ले आ सके तो उससे अपनी प्रजा का कल्याण कर सकते हैं। इसके साथ साथ यदि उसका एक छोटा भाग रानी को खिला दे, तब आपको निश्चित रूप से पुत्र की प्राप्ति होगी। परंतु मेरी एक बात याद रखना राजा, वहां बहुत से खतरे हैं और वो अमृत का फल सिर्फ अच्छी नीयत वालों को ही दिखता है।
अमरूद लेने के बाद आप पीछे मुड़कर मत देखना, वरना अमरूद गायब हो जाएगा।
राजा सोनपुर के जंगल की ओर निकल पड़ते हैं। वे जैसे ही सोनपुर के जंगल में प्रवेश करते हैं, वैसे ही बहुत सारे पेड़ देखकर चौंक जाते हैं।
अरे, इतने सारे अमरूद के पेड़! हे भगवान, इनमें से जादुई अमरूद का पेड़ कौन सा है?
राजा जादुई अमरूद पेड़ ढूंढते ढूंढते थक जाते हैं और एक छोटे से पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं।
ओह, थोड़ा पानी पी लेता हूँ। अरे, ये क्या, पानी तो समाप्त होने वाला है और रात भी होने वाली है।
तभी अचानक पेड़ से आवाज आती है।
हे राजन, मुझे बहुत प्यास लगी है, थोड़ा पानी पिला दो। मैं बहुत सालों से प्यासा हूँ। इस जंगल में कोई आता नहीं, मुझे पानी पिला दो।
राजा अपना सारा पानी उस पेड़ को पिला देते हैं और कुछ देर के बाद राजा स्वयं प्यास से तड़पने लगते हैं। तभी अचानक वो छोटा सा पेड़ बहुत खूबसूरत अमरूद का पेड़ बन जाता है और उसमें से बहुत तेज रोशनी आती है और राजा पर पड़ती है, जिससे राजा की भूख, प्यास, थकान सब गायब हो जाती है।
अरे, ये क्या है? इतनी रोशनी और इतना खूबसूरत पेड़ कहाँ से आ गया?
पेड़ में बड़े-बड़े अमरूद लगे हुए देखकर राजा बहुत हैरान होता है।
हे राजन, आप बहुत नेक दिल इंसान हैं। आपने बहुत से अच्छे काम किए हैं। अच्छे कामों का फल हमेशा अच्छा होता है। आप एक अमरूद ले जाइए, इससे प्रजा का कल्याण कीजिए और इसका एक बहुत छोटा सा भाग अपनी रानी को खिला दीजिएगा। आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी।
राजा अमरूद को लेकर उस जंगल से जैसे ही अपने राज्य की ओर निकलते हैं, उनके पीछे से अजीब-अजीब आवाजें आने लगती हैं, लेकिन वे पीछे मुड़कर नहीं देखते और आगे बढ़ते चले जाते हैं। राजा अपने राज्य में पहुंचकर देखते हैं कि उनके राज्य में वह बीमारी बहुत अधिक फैल चुकी है। चारों तरफ त्राही त्राही मचा हुआ है।
मंत्रियों, क्या हो रहा है ये? राज्य में ये बीमारी तो भयंकर रूप लेती जा रही है।
महाराज जी, ये अजीब तरह की बीमारी है, पूरा राज्य इसकी चपेट में आ गया है।
तुरंत वैद्य जी को बुलाया जाए।
महाराज की जय हो।
महाराज, ये बीमारी आज से सौ साल पहले आई थी, ऐसा मैंने किताबों में पढ़ा है। ये बहुत ही घातक बीमारी है, इसका कोई इलाज नहीं है। एक दूसरे को छूने से होती है। कोई तो इलाज होगा वैद्य जी। एक इलाज है राजन। क्या है, कृपया बताइए। जो जादुई अमरूद आप लाए हैं उसके बीज से एक दवा बनेगी। इसमें दो महीना का समय लगेगा। इसी दवा से सबका उपचार होगा। जब तक यह दवा बन नहीं जाती तब तक सबको घर में ही रहना होगा, कोई बाहर नहीं निकलेगा। साफ सफाई का विशेष ध्यान देना होगा। जैसे वैद्य जी ने कहा है वैसे सबको करना होगा। कोई भी दो महीने तक घर से नहीं निकलेगा।
राजा ने उस अमरूद को एक कमरे में रख दिया। तभी अचानक अमरूद से आवाज आती है, राजन, राजन, मेरा यहाँ दम घुट रहा है, मुझे कहीं बड़ी जगह ले चलो।
अरे ये क्या, अमरूद इतना बड़ा कैसे हो गया? सैनिकों, यहाँ आओ और इस अमरूद को बड़े से कमरे में ले जाओ।
अरे ये इतना बड़ा कैसे हो गया?
फिर से आवाज आती है, राजन, मेरा यहाँ दम घुट रहा है, मुझे कहीं बड़ी जगह ले चलो।
मेरे पास इससे बड़ी जगह नहीं है।
ठीक है, आप मुझे खुली जगह पर रख दो।
सैनिकों, इस अमरूद को एक खुली जगह पर ले चलो।
सुबह हो जाती है और राज्य कर्मचारी इतना बड़ा अमरूद देखकर हैरान हो जाते हैं। वैद्य जी अमरूद के बीज से एक महीने की अवधि के अंदर दवा तैयार करते हैं। वह दवा सबसे पहले ट्रायल के तौर पर कुछ लोगों को पिलाई जाती है। इसी बीच एक व्यक्ति की मृत्यु का समाचार मिलता है। कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा ऐसी अफवाह फैलाई जाती है कि यह दवाई प्राणघातक है। राजा को चिंता हो जाती है और वे स्वयं उस दवाई को पीकर यह साबित करते हैं कि यह दवाई सबके लिए अत्यंत उपयोगी है। वही दवा फिर सभी को पिलाई जाती है और सब लोग ठीक होने लगते हैं।
हमारे राजा बहुत दयालु और प्रजा से प्रेम करने वाले हैं। उन्होंने स्वयं जंगल में जाकर इस जादुई अमरूद को लाया है। राजा की कृपा से ही आज हमारे राज्य के सभी लोग स्वस्थ हो गए।
राजा ने उस जादुई अमरूद का एक छोटा सा भाग रानी को भी खिला दिया। रानी गर्भवती हो गई और नौ महीने के बाद उन्होंने एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया। राजा और रानी अपनी प्रजा की खुशी देखकर पहले से ही खुश थे। पुत्र की प्राप्ति से उनकी खुशी में बहुत बढ़ोतरी हो गई थी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जो सबकी भलाई करते हैं, ईश्वर निश्चित रूप से उनकी भी भलाई करते हैं।